हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं यूट्यूब चैनल शौप गोट्स अन्बॉक्सिंग आज हम लोग एक पैच करेंगे जो कि कॉंगो पैच है और यह मल्टी पैच है तो इस पैच की जो भी एलेटिंग में आपको बताऊंगा तो उसको आप सेफ करके लिजेगा ताकि आपक कि आप कई साले गाने इसमें प्ले कर सकते हैं जो कि पुरानी गाने इसी कॉंगो बैचच पे बेस्ट हैं तो आई ये पहले मैं आपको प्ले करके दिखा़ देता हूं और उसके बाद फिर में आए आपको इसकी एडिटिंग बताऊंगा उसके बाद मैं आपको इसका बीट के बारे बताऊंगा तो वीडियो को पूरा एंटक देखेंगा बीना स्किप किये तब कि आपको एक चीज़ समझ में आएगी और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो पहला सौंग है यह जो महबत है उसकी बीट पहले मैं प्लेकर कर दिखा देता हूं अब जाए निश्चाए हो जाए बसना आए तो यह हमारी जो यह जो महबत में गाने में पीट पजी वह मैं बजा रहा हूं आपको अब हम लोग चलेंगे नीले नीले अंबर पे नीले अंबर पे कैसी बीट बजी है तो यह बीट हमारी नीले अंबर पे गाने पे बजेगी तो ऐसी दोनों बीट हमारी इसको इसमें आप प्ले कर सकते हैं तो पहली बीट क्या है और दोसरी बीट क्या है तो यह दोनों बीट जो है आप प्ले करके यह दोनों गाने इसमें प्ले कर सकते हैं ऐसे और भी गाने में आपको सामने ले कि आँगा इसी कौंगो पैच में इस पैच को जरूर सेफ कर लेजिएगा ताकि आप इसमें कई सारे गारने इसमें प्ले कर सकते हैं आईए चलते हैं आप इसकी एडिटिंग सीखते हैं फिर इसकी बीट को सीखेंगे तो फ्रेंड्स अमनों ने इस बीट प्ले करके देखी आए इस पैच की एडिटिंग को सीखते हैं और जानते हैं कौंगों से टोंस इसमें सेट किये हैं ताकि इसली आप इसको प्ले कर सकें तो सबसे पहले जब आप पैड ओन करेंगे तो आपके सामने किट 001 आएगा अब इसको आपको जो एडिटिंग करनी है जो किट को देना है तो मैंने जो नंबर दिया इसको 072 तो 072 मैंने इस कौंगो फीड किया जो की बेटनैंकर फब यह अब इस पैटन को अापको इसके अंदर जाना है अंदर predicting आप इस पैटन को किया अभिप करने के लिए आपको इसके अंदर जाना है अन्दर जाने के लिए आपको मिनू एंटर के बटन को प्रस करना है जब और प्रेस करेंगे तो यहां पर लेकिया एगा चुके हैं और यह पैच रेड़ी है एडिटिंग के लिए तो इसको एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले चीज क्या है कि आपको पैट को हिट करना पड़ेगा यानि कि जैसे इसमें आठ पैड है तो फर्स्ट पैड पीट करेंगे यहां पैड वन शो करेगा जब सेकंड प आप एक पैड के अंदर डाल सकते हैं तो इसमें आपको यहां पर वाइस ओल दिखा रहा है और यहां पर तीनों लेयर दिखा रहे हैं ठीक है तो इसमें आपको लेयर सेट करने के लिए आप लेयर टेंपो के बटन को प्रेस करेंगे तो एलवन आएगा इस पहले पैड में L1 पर मैंने दिया है 0182 ठीक है 0182 अब L2 में देख रहेते हैं 2152 जोकी mute है 2152 थर्ड में भी mute है तो यह हमारा pad ready हो गया अब pad 2 को hit करेंगे pad 2 में L1 में है 0794 L2 में है 0424 L3 में है 2152 जोकी mute है अब यह भी set हो गया अब हम pad 3 में चलेंगे अब इसमें हमारा L1 में है 0795 L2 में है 2152 L3 में भी 2152 यह भी all हो गया अब हम pad 4 पर चलेंगे अब layer 1 पर है 0800 L2 में है 2152 L3 में भी 2152 यह भी set हो गया अब pad 5 चलेंगे pad 5 में L1 में है 1 4 1 9 L2 में है 0 8 8 1 L3 में है 2 1 5 2 ये भी हमारा all हो गया set हो गया अब इसको हम चलेंगे pad 6 पे pad 6 में L1 पे है 0 8 6 5 L2 में है 0 8 7 8 L3 में है 2 1 5 2 ये भी all हो गया अब हम चलेंगे pad 7 पे L1 पे है 0 3 00 L2 में है 2 1 5 2 L3 में है 2 1 5 2 ये भी pad हमारा set हो गया all हो गया अब हम चलेंगे pad 8 पे तो इसमें है L1 में है हमारा 0050 L2 में है 2 1 5 2 L3 में है 2 1 5 2 ये भी हमारा pad set हो गया इस सरके से हमारा 1 2 3 4 5 6 7 8 ये आठो pad हमारा ready हो गया अब हमें इसको save करना है save करने के लिए आप यहाँ पर copy और save का बटन को प्रस करेंगे तो यहाँ पर लिख किया एगा save good to जो कि हमने number दिया है 072 इसमें आप enter करेंगे तो आप यहाँ पर no minus just plus आएगा आप plus बटन दबाएंगे यह success हो जाएगा अब आपका pad save हो गया तो इसके बाद अगर आपको इसमें नाम अगर देना है यानि इस number पर कोई नाम आपको set करना है जैसे मैंने Congo 4x4 किया है अगर आपको भी नाम जो है इस set करना है तो इसके set करने के लिए आपको फिर से menu enter के बटन को दबाना है फिर आपके सामने record setup और drum kit आएगा drum kit पर आप इसको enter करेंगे तो यहाँ पर आप आप नाम देने के लिए ready है लेकिन इसमें एक बार और आपको menu enter का बटन दबाना है तब आप इसमें आप नाम अपना दे सकते है तो नाम देने के लिए यह numbers दिए गए इने जाए 123456 यानि 12345 तक आप capital एड़ जा सकते है 6 से 0 तक आप इसको small एड़ जा सकते है तो यहाँ से आपने नाम को भी set कर दिया अब नाम को set करने के बाद आप जो है इसको save करेंगे सेव करने के लिए आप इसको menu enter के बटन को प्रेस करेंगे आप फिर प्लस के बटन को प्रेस करेंगे अब यह success हो गया लेकिन अभी यह kit अंदर है अब इसको आपको exit करने के लिए आप exit के बटन को प्रेस करेंगे अब यह kit आपके बाहर आ गई है आप ये kit आपका ready है, play करने के लिए आप play कर सकते हैं तो आएए सीखते हैं इसके beats को और वीडियो को subscribe, like, share करना मत भूलिएगा तो friends हम लोगों ने इसकी beat play करके देखी और इसकी edit में देखी आएए इसकी beat को सीखते हैं कैसे इसको play करना है तो पहला जो गाना है ये जो महबत में, मैं पहला थोड़ा play करके दिखा देता हूँ, फिर से आपको तो ये beat आपकी चलेगी, ये जो महबत है अब ये कैसे play हुआ है, तो पहली beat आपकी जो है, आप 5 और 8 को left, right सी कठा press करेंगे second beat में आप आपका, आप 6 और 7 पैट को left और right से कठा press करेंगे 2, 1, 2, जो third beat आएगी, इसमें fourth pat को hit करेंगे ठेक है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, अब एक चीज़ का ध्यान देजेगा, जो rhythm आएगी, 1, 2, 3 नहीं आएगा 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3 का बहुत जल्दी होना है, 1, 2, 3, ठीक है 1, 2, 3, तो 3 भी हो गया, अब 4, 4 कैसे आएगा, 4 में आप लेंगे third pat को right से और fifth pat को left से, 4, मतलब 4 में आपका जब पहला आएगा beat एक अठाएगी, 4, fifth beat आपकी right से आएगी third pat में 1, 2, यानि 4, 5, 4, 5, तो कैसे आएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, तो ऐसे आप इसको play कर सकते हैं इस लंग से आप इसको play कर सकते हैं मेरा जो गाना है मैं आपको सिर्फ खाली pattern के साथ बता रहो कि ऐसे आप इसको play कर सकते हैं इसलिए गाने को मत गौर करिएगा, गाना अच्छा हो, खराब हो, बस pattern को ध्यान दीजिएगा, ठीक है अब हम लोग सिखेंगे नीली नीले अंबर beat को कैसे play करें गाने के साथ, तो यह सिख लेते हैं तो पहले मैं आपको नीली नीले अंबर की beat play करके दिखा देता हूँ तो इस तरह के से यह beat हम play करेंगे, तो इसमें क्या का अब हमें लेना है beat कैसे लेनी है आई सिखते हैं तो पहली beat हमारी आएगी, 5 और 8 को इकठा लेंगे, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4, अब 4 beat हमारी आएगी, again 8 pat पे, 1, 2, 3, 4, 5th beat हमारी आएगी, 5th pat पे, ठीक है? 5th beat हमारी 5th pat पे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 beat हमारी आएगी, 7th pat पे, ठीक है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब 7, 7 beat हमारी आएगी, 1st pat पे, और 8 beat हमारी आएगी, 1st pat पे, तो कैसे बज़ेगा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, अब इसमें एक variation और है, beat सेम रहेगी, बस एक हमारा pad चेंज जाएगा, pad कैसे होगा? जैसे 1, 2, 2 हम ये ले रहे हैं, अब 2 हमारा ये हो जाएगा, 1st में ये 2 था, 2nd में ये 2 हो जाएगा, यानि कैसे होगा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, second में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, same ही चलेगा, बस 2 हमारा चेंज जाएगा, ये हो जाएगा, तो पहले हम क्या लेंगे? इस तरके से हम खाली बीट चेंड करेंगे, इस जंग से आप इसको फ्लेक कर सकते हैं तो मैंने आपको दोनों गानों की बीट बता दी और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेर करना मत भूलेगा और इस पैच को सेफ करके खिलेजेगा ताकि आगे और भी गाने मैं इसी पैच में बताऊंगा तो आपको असान हो जाएगा प्ले करना तो आज के लिए इतना ही ठैंक यू